जन्म कुंडली का लगन भाव फ़र्स्ट हाउस, अगर वहाँ पर कोई ग्रह स्थित होता है तो उस ग्रह के सिग्निफिकेंस उस व्यक्ति की पर्सनैलिटी में पूरे जीवन देखने को मिलते हैं। अच्छी प्लेसमेंट उस ग्रह की अच्छी चीज़ें प्रदान करेगी उस व्यक्ति को और ख़राब प्लेसमेंट से उसकी नेगेटिव रिजल्ट देखने को मिलेंगे। फॉर एग्जांपल, एक अच्छा जो बुध है, अगर बुध ग्रह अच्छा जो है अच्छी स्थिति में, शुभ स्थिति में, उच्च का हो, स्वराशि का हो, लग्न में स्थित हो जाए, अपनी मित्र राशि में स्थित हो जाए या लग्न भाव को सप्तम भाव में बैठ के दृष्टि दे सातवीं, तो कहीं ना कहीं से व्यक्ति के अच्छे कम्युनिकेशन स्किल्स रखने वाला होता है, उसकी स्पीच बहुत अच्छी होती है, वाणी अच्छी होती है, यंगनेस को बुध दर्शाता है तो व्यक्ति जो है वो अपनी उम्र से कम उम्र का लगता है। एक अच्छा मेटाबॉलिज्म बॉडी में बुध देता है, इस वजह से व्यक्ति बहुत यंग दिखता है, व्यक्ति का माइंड कैलकुलेटिव होता है, हाजिर जवाब होता है, एक्टिव होता है। बुध जो हंसी मजाक का कारक है तो व्यक्ति जो वो हंसी मजाक हर बात में चाइल्डिश होना, इस तरह का नेचर उसका होता है, बात किए बिना व्यक्ति नहीं रह पाता है, बहुत एक्टिव होता है। वहीं अगर बुध शत्रु राशि में आ जाए तो कहीं ना कहीं से व्यक्ति की हेल्थ को जो है वो लगन में बैठ के ख़राब बुध नीच का भी हो जाए तो वो हेल्थ को जो है वो नेगेटिव रिजल्ट देता है, व्यक्ति का हेल्थ ख़राब रहेगा, उसको गले से जुड़े हुए प्रॉब्लम, स्किन से जुड़े हुए इश्यूज रह सकते हैं, वाणी दोष हो सकता है, बहुत ज़्यादा वाचाल जिसको बोलते हैं बातूनी हो जाना, जिसके चलते बेकार का तर्क वितर्क डिबेट करना, ये ख़राब बुध जो है वो लगन में बैठ के अपने नेगेटिव रिजल्ट देता है।